क्वीक आईस कंपोज यूर ड्रीम हलो दोस्तों क्वीक आईस में आपका स्वागत है हमारे चनल दोरा लगातार NCRT क्लास सुरू कर दी गई है हिस्ट्री जोगर्फी और साइंस तीनों के जो है क्लास 6 से लिए के क्लास 12 तक NCRT आपको मिल जाएगा पोल्टी इसके लाव आतीर चेप्टर वन में जो है यह तीसरा पार्ट है इसके पहले दो पार्ट मैंने आप लोगों को प्रवाइट करा दिया है आप यूट्यूब के प्ले लिश्ट पे जाकर के देख सकते हैं यह तीसरा पार्ट है और इससी तरह के आपको लगातार कांटीनू मिलता रहेग हम उसरो करते हैं सिधे लेशन की ओर यह कलास 6 NCRT हिस्टरी में जो है पाँचवा चेप्टर है राज राजा और एक प्राचीन गणराज मतलब कि इसमें महाजनपदों के बारे में बताया गया है इसके बारे में हमें देखना है आगे बढ़ते हम इसका जो है दो पार्ट म मैंने पहले बता दिया है आपको मिल जाएगा यूटूब हमारे उस पे जो है प्ले लिश्ट पे मिल जाएगा कुछ लोग सासक कैसे बने ठीक आज सासक कैसे बनते हैं चुनाओ के द्वारा ओठ होता है तब बनते हैं लिखा है लगभग 50 वरसों से हम अपने सासकों का परतेश्टित हो गए थी ठीक है असमेग यग इसे राम ने भी किया था तो असमेग यग एक ऐसा ही आयोजन था जिसमें एक घोड़े को राजा के लोगों की देखरेक में सुतंतर बिचरण के लिए छोड़ दिया जादा था इस घोड़े को किसी दूसरे राजा ने रोका तो उसे वहां असमेग यग करने वाले राजा से लड़ाई करनी पड़ती थी मतलब यह समराज बिस्तार का एक बहुत अच्छा तरीका था प्राचीन काल में इस बात को या रखना ठीक है अगे है अगर उन्होंने घोड़े को जाने दिया तो इसका मतलब है यह होता था कि असमेग यग करने वाला राजा उनसे जादा सक्तिसाली था अगर रोकेंगे युद्ध करना पड़ेगा नहीं रोकेंगे तिसका मतलब आपने अधिपत्त को सुविकार कर लिया उस जिस राजा ने घोड़ा छोड़ा था इसके बाद उन राजाओं को यग में आमंतित किय असमेग यग करने वाला राजा बहुत सक्तिसाली माना जाता था यग में आमंतित सभी राजा उनके लिए उपहार लाते थे और उपहार इसलिए लाते थे क्योंकि वो उनकी अब अधिन हो गए हैं यह प्राचिन काल की बिदी है ठीक है उसे की बारे मताया गया है इन सभी आयोजनों में राजा का मुख्य अस्थान होता था उसे राज सिंगहासन या बाग की खाल के एक बिसेस आसन पर बिठाया जाता था युद्ध छेत्र में राजा का सार्थी ही उसका सहचर होता था या कि क्योसर पर वह राजा की बिजेयों तथा अन गुरों का गान करता थ ठीक है यह सब बहुत राजा ने किया गया है समुर्ण गुप्त की बिजयों का उलेख हरिश्रेण ने किया था राजा के सगे संबंदी खास कर उसकी रानिया और पुत्रों को भी कई छोटे छोटे अनुष्ठान करने होते थे अन्य सारे आमंतित राजाओं का काम सिर्फ बैट कर यागी की पूरी परकिया को देखना भर था राजा के उपर प्रोहित पवित्र जल के छिरकाओं के साथ साथ अन्य कई अनुष्ठान करता था बिस अथवा बैसे जैसे सामान लोग उपहाल लाते थे जिन्हें परोहित सुद्र मानते थे उन्हें कई अनुष्ठानों सामिल नहीं कयाता था इसका मतलब यह मानूं चला कि प्रोहितों का स्थान सर्बोच था जो ब्राममण ही प्रोहित बनता था और रुजा को हर तदरा की सला देता था पर कोन-कोन आते थे जितो आगे दिया है वन क्या होता था वन का मतलब होता है रंग लिखा है उस समय चार समाजिक वर्ग थे कव? बैवियिक कालमी ब्रामणों का काम बेदों का ध्यान अध्यापन और यगे करना था जिसके लिए उन्हें उपहार मिलता था चात्रियों का काम यूध करना, लोगों की रच्छा करना बैसेों को काम खेती अपसपरन और व्यापार करना और सुद्रों काम अन्य तीनों वर्गों की सेवा करना था लेकिन यहां एक जी आपको समझना होगा कि ब्राम्हर चत्रिये बैस और सुद्र में ट्रांसफर भी हो सकता था काम के अधार पर यह है क्यों ज्यां समझना अगर ब्राम्हर का बेटे को काम दिया गया है उसका काम क्या था ब्राम्हर का काम क्या था बेदो का अध्यन अध्यापन और यह के करना अगर वो ब्राम्हर का बेटा इस चीज़ करने में आज समर्थ है और अगर वो अच्छा योधा हो सकता है, मतलब सरीर से काफी सक्साली हो सकता है, अगर है, तो वो च्छत्रिये बन सकता था, अगर उसका मन ब्यापार में लगता है, तो ब्यापारी बन सकता था, बैस वर्ग में चला जाएगा उसका बेटा, और अगर वो कुछ नहीं कर सकता तो वो सूद्र बन सकता है और सूद्र का लड़का अगर बहुत योग्य है तो वो बैस बन सकता है छत्रिय बन सकता है या ब्रामर बन सकता है तो इसका मतलब है कि ये जात के अधार पर नहीं था ये काम के अधार पर था जो जैसा काम करेगा वो ऐसा कहलाईगा ठीक है तो अगर सूद्र का बेटा पढढ느 है बहुत अच्छा है तो वो ब्राम्हर बन सकता था यहसा वन विवस्था में कहा गया था ठीक है यहां लिखा है एक पात्र दिया गया है इस पात्र में कई चित्र बने हुए हैं इसलिए से चित्रित धूसर मिर्त भांड कहते हैं, यहां लिखा हुआ है पात्र, यह देख सकते हैं, चित्रित धूसर पात्र, इस तरह के पात्रों में ज्यादा थालियां और कटोरियां ही मिली हैं, यह पात्र बहुत ही पतली सता है, कि सुन्दर और चिकने हैं, साइध इसक आगे आते हैं जनपद क्या होता था तो महायग्यों को करने वाले राजा अब जन के राजा ना हो करके जनपदों के राजा माने जाते थे मतलब पहले गाओं बना गाओं के बाद कस्बा बना फिर नचोटा नगर बना फिर जन बना जन के बाद महायग्यों के बसने की जगा होता है कुछ महात्मूर्ण जनपद आगे चित्र में दिया गया है पुरतत्विदों ने इन महाजनपदों की कई बस्तियों की खुदाई की दिली में पुराना किला उत्तर प्रदेश के मिरट के पास हस्तिनापुर और एटा के पास अतिरंजी खेडा परमुख है याद रखना यही पर पहली बार लोहे की खुजुई है याद रखना एक हजार बीसी में ठीक है यह भी याद रखना आगे लिखा है खुदाई से पता चला है कि लोग जो पड़ियों में रहते थे और मबेसियों और अन जनूरों को पालते थे वहें चावल, गेहूं, धान, जो, डाल, डाले, गन्ना, तिल और सरसो और अन्य फसलें उगाते थे ठीक है? आगे लिखा है लोग मिट्टी के बरतन भी बनाते थे क्योंकि जाहिसी बात है, जब खेती में फसल पाइदा करेंगे तो रखने के लिए को तो करना पड़ेगा इनमें कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे इन बुरास थलों में कुछ बिसेस परकार के बरतन मिले हैं जिनने हम चित्रित धूसर पात्र के रूपे जानते हैं तो पुछा जाएगा बैदिक कार में बरतन को क्या कहते थे? याद रहना चित्रित धूसर पात्र कहते थे जैसे कि उनके नाम से अस्पेट है कि इन बरतनों पर चितरकारी की गई थी तो चितरकारिया की गई थी ये आम तो पर सरुर रेखाओं और जैमितिय आकितियों के रूपे चितरकारिया की गई थी जनपत की बात क्या बन गया महा जनपत बना कौन-कौन से महा जनपत है पहले आप इस माय पर देख सकते हैं कौन-कौन से महा जनपत इसमें थे जैसे आप देख सकते हैं आपका जो पाकिस्तान का छेत्र है वहाँ पर गंधार था ठीक है उसके दानी तच्चिसिला थी यह महत्पूर था कुरू दिली में हस्तिनापुर यहां पंचाल है यहां कौसल है यहां पैसाली है वज्जी अंग मगध कौसामभी ठीक है अवंती उज्जैन जिसे कहते हैं यह कुछ महाजनपदों के बारे में यहां दिया गया है और 16 महाजनपद थे यादखना 6 सताब्दी इसापूर में लिखा हुआ है करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्पूर हो गए इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा जिसे चित्र में दिखाया गया है अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी कई जो है राजधानियों में किले बंदी की गई थी अर्थात उनके चारो और लकड़ी इट और पत्थर की उचे दीवारे बनाए गए थी सुरच्छा के लिए ठीक है तो सोला महाजनपद की जो लिष्ट है वह आप इस लिष्ट को दे सकते हैं यह सोला महाजनपद की लिष्ट है और इस लिष्ट में आप साप साथ दे सकते हैं कि जनपद कहां पे है बरतमान में और वो जो है उसकी राजधानी क्या है और वो ज महाजन्पद का नाम क्या है थे 16 महाजन्पद आपको याद करना पड़ेगा इस लिष्ट को आप आप आच्छे से देख लीजिए इसमें सबसे सक्षाली महाजन्पद कौन था मगद था ठीक है आगे लिखा हुआ है ऐसा लगता है कि लोगों ने अने राजाओं के आकमर से डर कर अपनी सुरच्छा के लिए इन किलों का निर्मार किया था जाएसी बात है कुछ राजा अपनी राजधानी के चारो और विसाल उची और परभाव साली दीवार खड़ी कर अपनी सम्रिधिक और सक्ति का परदसन भी करते थे इस तरह के किले के अंदर रहने वाले लोगों और उच छेत पर नियंतर रखना भी सरल हो जाता था इस तरह के विसाल दीवार बराने के लिए ब्यापक योजना किया हो सकता थी और लाखों की संख्या में इटो और पत्थों का इस्तेमाल इंदिजाम करना परता था हजारों इस दिपूर सो बच्चों ने इसके लिए आथक परिस्रम किया इसके लिए उन्हें संसाधनों की आउसकता पड़ी होगी ठीक है यहाँ पर एक दिवाल दी गई है आप यह दे सकते हैं यह दिवाल उत्तर प्रदेश के परियाग राज के बगल जिसे मिलाबाद पहले कहते थे कोसाम भी एक जिला है वहीं पर यह दिवार बनी हुई है पचीस सो साल पहले तो उस नगर की सुरच्छा के लिए दिवार बनाई गई थी यह उसी का एक मैप यहाँ दिखाया गया है ठीक है आदे सकते कितनी उची दिवार है और कैसे इसको बनाया गया है अब राजा सेना रखने लगे थे सिपाहियों को नियमित बेतन देकर पूरे साल रखा जाता था कुछ भुकतान समझता है आहत मुद्राओं आहा सिकों में कि घोता था और कुछ जो है अनाज के रूपे भी होता था आगे बरते हैं कर क्या है महाजनपदों के राजा बिसाल किले बनवाते थे और बड़ी सिना रखते थे तो किला बनवाएंगे बड़ी सिना रखेंगे तो आपसे कर तो लेंगे ही इसलिए उन्हें परचूर संसाधन की आऊ सकता होती थी इसके लिए उन्हें करमचारियों की भी आओ सकता होती थी, अता महाजन पदों के राजा, लोगों द्वारा समय समय पर लगाये गए, उपहारों पर निर्भर ना रह करके, अब नियमित रूप से कर वसूल ने लगे थे, ठीक है, तो कर कहां कहां वसूलते थे, ठीक है, तो क कर की वसूली करते थे, फसलों पर लगाए गये कर, कारी-गरी के उपर लगाए गये कर, पसपालको को जनोर या उनकी उत्पाद की रूपभे लगाया गया कर, ब्यापारियों को समान पर कर देना परता था, आखेट को, संगरहकों को जल, जंगल से प्राथ वस्तू पर कर दे और लोहे के इस्तेमाल होने से किर्सी छेत्र में उन्नती बहुत हुई क्योंकि फसलों का उत्पादन जदा होने लगा हल अब लोहे के बने लगे। लिखा है दूसरे लोगोंने धान के पौधों का रोपन शुरू किया अर्था खेतों में बीज छिरक करके धान उपजाने के बजाए धान की पौध तयार कर उनका रोपन किया गया अब पहले की तुलना में बहुत ज्यादा पौधे जीवित रह जाते थे इसलिए पैदावा जादा होगी तो जाहिर सी बात है लोग जादा खाएंगे जा संख्या जादा बढ़ेगी ठीक है सुचमनिरिच्छन किया गया है मगद का मगद के बारे में हम पहले जान लेते हैं मगद महाजनपद जो है सभी महाजनपदों में सबसे सक्तिसाली था मगद के सक्तिसाली हो के पीछे कान किया हमें पहले बता देता हूं फिर आप लोग इसको पूरा पढ़ दूंगा मैं मगद महाजनपद यह गंगा नदी है और यह सो नदी है इसी के संगम परिस्तित था तो मगद महाजनपद प्राकिति रुप से सुरच्छा परदान करता था कि मगद पर कोई आक अकमर नहीं के जा सकता था और इसके द रचछी और पूर्वी छेतर में पहाड़िया थी तो मगद पर आकमर करना आसान काम नहीं था दूसरा मगद के राजा योग और अच्छे राजा थे जिन्हें ने मगद राज के उतकर्स को आगे बढ़ा दिया यहाँ पर जो पहाड़िया थी वहाँ लोहा पायाता था जिससे औजार बराना आसान हो गया तो सेना के लिए औजार हो गया, खेती के लिए जो हल बनने लगे और वहाँ पर कुटिर ऑ लोगुद्णुगो का विकास हो गया और जब किसी ज़्यादा अधिक होगी, तो मगद में जनसंख्या भी ज़्यादा बढ़ेगी, तो सेना में लोगों को भरती होने के लिए सैनिक भी मिलने लगे, तो मगद राज की उतकर्ज के पीछे कई कारण थे, इसी को यहां बताया गया है, ठीक है? नहीं लिखा है, मग जल बितन और जमीन को उब जाओ बराने के लिए महत्पूर्ण थी, तो इस से यातायाद भी संभव हुआ, जल बितन भी हुआ, खेती के लिए, और जमीन को उब जाओ बराने के लिए ये नदिया बहुत महत्पूर्ण थी, मगद का एक हिस्सा जंगलों से भरा था, इन ज यहीं नहीं जंगलों में जंगलों से घर गाड़ियां और अरत बनाने के लिए लकड़ी भी मिल गई इसके अलावा इस छेतर में लोहे आयस की खोज हो गई खदाने थी और मजबूत और जार और हथियार बनाने के लिए उपयोगी थे यही सब कारण है मगद राज के उतकर् यहां लिखा है मगद में दो बहुत ही सक्साली सासक बिम्बिसार और अजासत्रू हुए अन जनपदों को जीतने के लिए यह हर संभो साधन अपराते थे महापदनन्द एक और मात्पूर्ण सासक था उन्होंने अपने नियंतर का छेत उसे इस उप महादियूप के उत्तर पच्चिमी भाग तक फैला दिया बिम्बिसार के समय में और अजासत्रू के समय में और महाजनपद का विस्तार जादा हुआ और महापदनन्द के समय में इसका विस्तार उत्तर पच्चिमी शेथ तक चला गया ठीक है बिहार में राजगिरे आधुनिक राजगिर कई सालों तक मगद की रालधानी बनी रही बाद में पाटली पुत्र आज का पट्टा को रालधानी के रूपे बहुत दिनों तक बनाया गया 23 साल से भी पहले की बात है मेसी डोनिया का राजा सिकंदर बिस्विजय करना चाहता था पूरी तरह सफलना होने के पर भी वा मिस्र और पश्मी एसिया के कुछ राजियों को जीता हुआ भारतिय महादियूपे ब्यास नदी के किनारे तक पहुँच गया जब उसने मगद की और कूछ करना चाहा तो उसकी सिपायों ने इंकार कर दिया वह इस बास से भैभीत थे कि भारत के सासकों के पास पैदल, रत और हातियों की बहुत बड़ी सेना है तो मगद में कौन राजा था? घननन्द था जिसमा सिकंदर काक्मन हुआ था तो उसकी सेना से डर गए सिकंदर के सैनिक इसलिए वो पीछे कर गए, बैक कर गए इन सेनाओं और रिगुबैद में वो लखी सेनाओं के बीच में तुम्हें क्या अंतर दिखाई दे रहा है जिसमा सेनाओं तो उसके पास यह सबातियार नहीं थे जो महाजनपद में आई एक वजजी महाजनपद है इसके बारे मताया गया है और वजजी महाजनपद बिसु का पहला गणराज है यह गणराज था ठीक है इसकी राधानी बैसाली थी एक आए जैसा कि तुमने उपर पढ़ा है मग़द एक सकतिसाली राज बन गया था उसके नजदी की वजजी महाजनपद था इसके उत्तर में जिसकी राधानी बैसाली बिहार थी यहां एक अलग किसम की सासन बिवस्था थी जीसे गण या संग कहते थे गण या संग में कई कई सासक होते तो याद रखना सबसे पुराना गणराज अगर पुछा जाए दुनिया कोना है तो वज्जी महाजनपद है ये भी याद रखना आगे बढ़ते हैं यहां लिखा है वज्जी संग का यहवलन दिर्ग निकाए में मिलता है दिर्ग निकाए एक परसिद बोध गरंथ जिसमें बुद्ध के कई बयाख्यान दिये गए हैं इनने करीब 300 साल पहले लिखा गया था तो अजास सत्रु ने वज्जी महाजनपद पर आकमर किया था ठीक है वज्जी महाजनपद को जीतना चाहता था तो उसने अजासत्रू ने क्या किया? तो अजासत्रू ने वज्जी संग पर आकमर करना चाहते थे उन्होंने अपने मंत्री वसिकार को बुद्ध के पास सलाह के लिए भेजा ठीक है? बुद्ध ने उनसे पूछा कि क्या वज्जी सभाए नियमित रूप से होती है क्या उन्हें सभी सदस उपसित होते हैं जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है तो उन्होंने कहा कि वज्जी वासी तब तक उनती करेंगे जब तक पूण और नियमित सभाए करते रहेंगे ठीक है? तो इसका मतलब है कि उसके वज्जी महाजनपत के सक्तिसाली होने की पीछे ये सब कारण थे ठीक है? तुसरा क्या करना है? आपस में मिल जोर करके काम करते रहेंगे तब तक वो कभी हार नहीं सकते परामपरिक नियमों का पालन करते रहेंगे बड़ो का सम्मान समर्थण और उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे? वज्जी महिलाओं के साथ जोर जबस्ति नहीं करेंगे और उन्हें बंधक नहीं बनाएंगे, सहरों और गाओं में चैतों करक रखाओ करेंगे, विभिन मतौलंबी संतों के सम्मान और उनके आने जाने के पर कोई रोक नहीं लगाएंगे, इस चीज को बताये गया, यहां लिखा है वज्जी संग अन्य महाजन पदो से भिन कैसे थ ठीक है, तो कम से कम तीन अंतर बताना है, तो यह अंतर यही है, यह नियमी सभाय करते थे, हर चीज को मिल जूर करके काम मिलाते थे, और यह हर नियमों को पालन ठीक धंक से करते थे, ठीक है, इसलिए वज्जी महाजन पद को जीतना जो है, अजासत्रों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था और उसने जो है अपने मंत्री वसकार की मदद से जो है वज्जियों में फूट डाल दिया और तब जो है वज्जी महाजनपत को अजासतों ने जीता था ठीक है आगे बढ़ते हैं लिखा है कई सक्तिसाली राजा इन संगों को जीतना चाहते थे इसके बावजूद उनका राज अब से लगभग पंदरा सो साल पहले तक चलता रहा उसके बाद गुप्त सासकों ने गण और संग पर विजया प्राप्त करूने अपने राज में मिला लिया इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे नौए अध्याय में ठीक है तो यहाँ पर यह जो है बताया गया है इसको मैंने आप लोग इसको पढ़ लीजेगा मैंने इसको बता दिया है ठीक है किसी कुछ में कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करके उसको पूछ लीजेगा ठी ठीक है आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कुछ महात्मूर्टितिया नए सासक लगभग 3,000 साल पहले महाजनपद लगभग आज से 3,000 साल पहले सिकंदर का आकमण देग निकाय का लेखन लगभग 2,300 साल पहले गण और संग राज्यों का अंत लगभग 1,500 साल पहले त इसमें बुद्ध, जैन धरम और कुछ अन्य चीजों के बारे में बहुत अच्छे से बताया गया है ठीक है लिखा है बुद्ध की कहानी ठीक है बुद्ध की कहानी यहाँ बताई गई है कि गौतम बुद्ध के संदर में क्या क्या चीज़े यहाँ पर important है उसको note भी कर ले इस दिए उनको गौतम कहा जाता था इनका जनम लगबग 25 सो वर्स पूर्व हुआ था आज से लगबग 25 सो वर्स पूर्व हुआ था यहाँ समय था जब लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे अर्थाद छटी सताबदी ईसापूर में जिस समय महाजनपद का उदय हो रहा था उसी समय बुद्ध का भी उदय हुआ है ठीक है लिखा है कि महाजनपदों के कुछ राजा इस समय बहुत सक्तिसाली हो गए थे जैसे बिम्बिसार अजासतरू हजारों सालों के बाद फिर से नगर उभर रहे थे गाउं के जीवन में भी बदलाव आ रह था बहुत से बिचारक इन परजुवरतनों को समझने का परियास कर रहे थे वह जीवन के सच्चे अर्थ में को भी जानना चाह रहे थे बुद्ध छत्रिये थे चत्रिये थे तथा साक्य नामक एक छोटे से गण के सिसंबंदित थे क्योंकि वह जीमाजन पत्में थे अल्दता ग्यान प्राप्ति के लिए उन्होंने सुयम की ही रास्ता ढूनने का नीचे किया इसके लिए उन्होंने बहुत गया बिहार में एक पीपल बिच के नीचे जो है कुछ दिनों तक तपस्या किया और अल्दता उन्हीं ग्यान के प्राप्ति हुई और बुद्ध न वरारसी के निकट सारनाथ गए और सारनाथ को या देखना इसे मिर्गदाव और जो है रिसी पतनम भी कहा जाता है ये भी या देखना ठीक है इसके दो नाम और भी हैं कुसी नारा में मिर्द से पहले एक कसेस जीवन उन्होंने पैदल ही एक अस्थान से दूसरे अस्थान य लालसाओं हमेशा जो पूरी नहीं हो सकती कार्ण होता या दखना बुद्ध ने कहा कि हर बेक्ति दुखी है और दुख और कष्ट का कारण क्या है लालसा इच्छा जितना हम इच्छा करेंगे उतना हम दुखी रहेंगे लिखा है कभी-कभी हम जो चाहते हैं वह प्राप् बेदर दुखा हमेशा इसे क् учrecht लालसा हो जाना किसी चीच पाने के लिए था दिए Oh अगे उन्होंने कहा उन्होंने ओने लोगों को दयालू होने किसी चीज़कों करने के लिए बुद्ध ने इसे सामान लोग भी उनकी संदेश को समझ सके मतलब उन्हें जनता की भासा में अपना संदेश दिया यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है, एक सारनात अस्तूप यह गुप्तकान में बनाया गया था, इस इमारत को अस्तूप के नाम से जाना जाता है, यहीं पर बुद्ध ने अपना पहला उप्देश दिया था, यह सारनात में इस्तित है, ठीक है, तो आप यह लिखा है, बेदो की रचना के लिए किस भासा का प्रयोग किया गया था, तो आपको पता होगा, संस्क्रित, बुद्ध ने कहा कि लोग किसी सिच्छा को केवल इसलिए नहीं सुविकार करें, कि यह उनका उपदेश है, बलकि वे उसे अपने विबेग से मापे, आओ देख किसागो तुमी की कहानी क्या है, या बुद्ध के विषय में एक परसिद कहानी है, एक समय की बात है कि किसागो तुमी नामक एक इस्तिरी का पुत्र मर गया, इस बास से वह अतिदिक दुखी हुई, और वह अपने बच्चे को गोध में लिए, नगर की सड़कों पर घुम मुठी सरसों के बीज लाकर तो मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूँगा, किसागो तुमी बहुत पसंद हुई, पर जैसे हुआ बीज लाने के लिए जाने लगी, तभी बुद्ध ने उसे रोका और कहा, ये बीज एक ऐसे घर से मांग कर लाओ, जहां किसी की मिलत ना हुई हो, उसको समझाने के लिए ऐसा किया उन्होंने, तो ऐसा कोई घर दुनिया में नहीं है, जहां पर किसी की मिलत ना हुई हो, ठीक है, किसागो तुमी एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे गई, लेकिन वह जहां भी गई, उसने पाया कि हर घर में किसी ना किसी की, कि पिता, माता, बहन, भाई, पती, पतनी, बच्चे, चाचा, चाची, दादा, दादी की मिलत हुई थी, बुद्र दुखी मा को क्या सिच्छा देने का प्रयास कर रहे थे, तो आप समझ गए होगे कि मिलत निश्चित है, इसलिए उसको लेकर के बियोग मत करो, ठीक है, औ दुखी मत रहो, क्योंकि तुम्हारा पुत्र वापस नहीं आ सकता है, जो एक बार मर गया, वो दुबारा चिंदा नहीं हो सकता है, तो क्यों वो महिला प्रयसान रहे, इसलिए उस चीज़ को बताया गया है, यहां लिखा है, उपनिसद, या देखना, उपनिसद जो है, य इसी समय बहुत से दूसरे अन्य चिंतक भी दासनिक परशनों का उत्तर ढोनने का प्रयास कर रहे थे, यहां दखना, जिस समय बुद्ध थे, उसी समय और भी बहुत से लोग थे, जो अलग-अलग काम कर रहे थे, ठीक है, अभी उनके बारे में बताऊंगा आगे, लिखा ह इनि वे से कुछ मिर्टक के बाद के जीयोन में जाणना चाहते थे ताकि अन्य यग्ण के उपयोगिता के बारे में जानने को उस्सुक थे, इनि में से अधिकांथ चिंतकों का यह मानना थे कि इस बिसु में कुछ तो ऐसा है जो अस्थाई है और जो मिर्टक के बाद भी बचा रह सकता है उन्होंने इसका ओरन आत्मा और ब्रम अर्था सर्भोम आत्मा की रूप में किया। वह मानते थे कि अन्धथा आत्मा और ब्रम एक ही है। ठीक है। तो आत्मा और परमात्मा से जुरी चीजों का जब दर्सन निकाला गया तो उसे उपनिसदों में अस्थान दिया गया। ऐसे कई विचारों का संक्रण उपनिसदों में हुआ है। उपनिसद उत्तर बैदिक काल बैदिक गरंथों का हिस्सा थे। उपनिसद का साब्दिक अर्थ है गुरू के समीब बैठकर ग्यान परात करना तो उपनिसद का मजलब क्या होता ये भी जामे पूछा जाता है इन गरंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बाचीत का संक्रण किया गया प्राया ये विचार सामान वारताला आपके रूपे परस्तुत है ठीक है यहाँ पर एक आगे बढ़ते हैं लोग जिस समय बुद्ध चट्रावीसापूर में थे उसी समय 16 महाजनपदों का विकास हुआ और उसी समय भारत में कई बोधिक अलग-लग जो है पधतिया उत्पन होई और कई उसके जो है जरंदाता थे बारतिय दर्सन की छे पधति ठीक हम सर्दर्सन कहते हैं सद्यों से भारध्रण सक्त्य की बोधिक खोज का परतनितु earned दर्सन की छे साखाँ ने किया था यह बैसेसिक, नियाय, सांख, योग, पूर्णमिमांसा और विदान्त या उत्तर मिमांसा के नाम से जाने न्याय का, कपिल ने सांक्य का, पतंजली ने योग का, जैमिनी ने पूर्मिमानसा का, भ्यास ने बेदांग का, ठीक है? आगे लिखा हैं, कि जो आज भी देश में बहुत धिक चर्चा को दिसा देते हैं, जर्मन मुलक के बिसिष्ट भारत बिद फेडरिक मैक्स मुलर के नुसार, दरसन की इन छे साखाओं का विकास कई पीरियोग दोरान बेक्तिकत बिचारकों की योगदान से हुआ है, भुद्धिमान बिखारी, ये एक कहानी दी गई है, भुद्धिमान बिखारी की, इसको एक बार आप लोग पढ़ लीजेगा, ठीक है, इमें ऐसा कुछ है, नहीं है, एक बार आप पढ़ लीजेगा, यह लिखा है, इन चर्चाओं में भागेने वाले अधिकांस पुरुस इन महिलाओं के नाम है, इनको याद खना, जो अपनी बिदोता के लिए जानी जाती थी, और बाद भीबाद में भाग लिया करती थी, निर्धन बैक्ती, इस तरह के बाद भीबादों में बहुत कम ही हिस्सा लेते थे, इस तरह का एक परसिद अपवाद सत्यकाम जवाला क सत्यकाम जवाला का नाम, उसकी दासी मा के नाम पर पड़ा, सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तिवरी जिग्यासा हुई थी, गौतम नामक एक ब्राम्हन ने उन्हें अपने विद्यार्थियों के रूप पे सुविकार किया, था वह अपने समय के सरवादिक परसिद बिचा बिचारकों में से एक थे, उपनिस्दों के कई बिचारकों का विकास, बाद में परसिद बिचारक संकरा चार के द्वरा किया गया, इनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, क्लास 7 में, ठीक है, यह लिखा है, ब्याकरण बिद पढणनी कों थे, इस युग में कुछ अन्य बिद्वानों की ने भी खोज कर रहे थे, उन्हीं परसिद बिद्वानों में एक पढणनी की संस्कित भासा के ब्याकरण की रचना की, उन्होंने स्वरों बेंजनों के एक बिसे करम में रखकर उन्होंने उनकी अलहार पर सूत्रों की रचना की, ठीक है, तो इसका मतलब ह अर्थात लगभग पचीस सो वर्स पुर्व, जैन धरम के चोविसवें और अंतिमति ठंकर वर्दमान महाबीर ने भी अपने बिचारों का परचार किया वह वजी संग के लिच्छबी कुल के छत्रिय राज कुल राज परिवार से थे तो बुद्ध और महाबीर दोनों जो है लिच्छबी वजी महा संग से जुड़े थे इस संग के विच्छे में तुमने अध्याय पाज पढ़ा होगा बिल्कुल तीस वर्स की आयों में उन्होंने घर छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे ग्ञान की प्राप्ति हुई उनकी सिछा सललल्थी सत जानने कि इच्छा रखने वाले परतेक इस्ति वा प्रुस को अपना घर छोड़ देना चाहिए वो उनका कहना था उन्हें अहिंसा के नियमों का कलाई से पालन करना चाहिए ताकि किसी भी जीव को ना तो करश्ट देना चाहिए और ना ही उसकी हत्या करनी चाहिए महवीर का कहना था सभी जीव जीना चाहते हैं और सभी के लिए जीवन प्रिये है जाहिर सी बात है अभी तुम्हें एक चीटी को मारना सुरू करो देखो चीटी भी गायल होने के बाद भी इधादर भागने लगती है ठीक है तो हर जीव को अपना जीवन प्यारा है मावी ने अपनी सिच्छा प्राकित भासा में दी यही करण है कि साधान जन भी उनके और उनके अन्युआई को सिच्छा को समझ सके तो बुद्ध और मावी दुनों ने देशी भासा का पर्योग किया जो भासा वहां बोली जाती थी प्राकित भासा का पर्योग किया इसलिए लोग उनसे जुड़ते चले गए देश के अलग-अलग हिस्सों में प्राकिर्त के अलग-अलग रूप परशल परशलन छेत के अधार पर ही उनके अलग-अलग नाम थे जैसे मगध में बोली जाने वाली प्राकिर्त मागधी कहलाती थी जैन नाम से जाने गए महाबेर के अन्यवाईयों को भोजन के लिए भिच्छा मांगर साधा जीवन बिताना होता था उन्हें पूरिता से इमानदार होना होता था चोरी नहीं करना होता था और ब्रमचर का पालन भी करना होता था पुर्सों को वस्त्रों सहित कुछ अन्य चीजों को त्यागना होता था अर्थाद नग नवस्ता में रहना पड़ता था अधिकांस बेक्तियों के लिए ऐसे कड़े नियमों का पालन करना बहुत कठिन था भी हजारों बेक्तियों ने इस नई जिवन पड़ती को अपराने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया कई अपने घरों पर ही रह करके बिच्छू भी छोड़ी बन गए और लोगों को बोज़न परदान कर जो उनकी सहाइता करते थे अगे है मुक्तिया ब्यापारियों ने जैन धरम का समर्थन किया क्यों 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 क्य पड़ता था बात की सदियों में जैन धरम उत्तर भारत के कई हिस्सों किसा साथ गुजरात तमिलनाडु कनाटक में ही फैल गया महाबिर और उनके अन्युआईयों को सिच्छा कई सताब्दियों तक मौकित रूप से रही बरतवान में उप्रद जैन धरम की सिच्छाएं सब्द से निकला है जिसका आर्थ होता है बिजेता महाबिर के लिए जिन सब्द का परियोग क्यों हुआ है क्योंकि वो ग्यान प्राप कर लिये थे और दुखों से उपर हो गये थे इसलिए उन्हें सुख दुख से इसलिए उन्हें बिजेता कहा गया संग क्या है तो यार भी ग्यान प्राप्ति के लिए तो घर त्याग देते हैं और हास्टल में दूर दूर जाकर के परते हैं सहरों में ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संग नामक संग्धन बनाया जहां पर जहां घर का त्याग करने वाई लोग एक साथ रहते थे संग में रहने वाले बहुत भि प्रुसों और इस्त्रियों के रहने के लिए अलग-अलग बेवस्था थी। और दिन के एक निची समय में वे सहरों गाउं में जा करके बिच्छा मांगते थे। यही कड़ों ने बिच्छो और बिच्छोनी कहा गया है। वे आम लोगों को सिच्छा देते थे और साथ ही एक दूसरे की सहायता भी करते थे। किसी तरह की आपसी लड़ाई करने टारा करने के लिए वे पराया बैठके क्या करते थे। संग में परवेस लेने वाले लोगों में ब्रामहर, छत्रिय, ब्यापारी, मजदूर, नाई, कड़िकाएं, दास, समलित थे। इनमें से कई लोगों ने बुद्ध की से चाओं के बिसे में लिखा और कुछ लोगों ने संग में अपने जीवन के बिसे में सुन्दर कविताओं का उले किया। बिहार क्या होता है? तो बिहार जहां बिच्छू लोग रहते थे उसे बिहार कहा जाता था। दिखा है जैन और बहुत बिच्छुरू पूरे साल एक अस्थान से दूसरे अस्थान घोमते हुए उपदेश दिया करते थे केवल वर्सा रितू में जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वो एक अस्थान पर निवास करते थे ऐसे समय में अन्युआईयों द्वारा उद स्रण अस्थलों के आऊ सता के अन्युख किया और तब कई सरह सन्थल बन गए जिने हम बिहार कहते हैं तो बिहार पहार को काटके बनाया गया जैसे महराश्ट में आप दे सकते हैं तो बिहारी के सक हुझाय के सबभाय औरहा के समय में व्यांवार ऑप Tube के एता प्च्छि गई यह सिर्जनंटायोरा मैंने बता लिया प्रया सभी प्रया किसी धनी वैपारी राजा या भू सौवी दान में दी गई भूमी पर बिहार का निर्मार होता था ठीक है अस्थाई बिख्चु बिख्चुडियों के लिए भोजन वस्त और दवाईयां लेकर आते थे जिसके बदले में बिख्चु और बिख्चुडी लोगों को सिच्छा देते थे आगे आने वाले सताग्जियों में बहुत धरम उप महाद्यूप के विभिन हिस्सों में जो है साथ-साथ- चीन जापान देसे देसों में बहुत धरम इसी कारण फैला है ठीक है आगे लिखा है इस समय बहुत धरम की एक नई धारा महयान का विकास हुआ तो हीन यान और महयान में बहुत धरम बढ़ गया इसकी दो मुख्य भी सेस्ताय थी पहली मूर्तियों मूर्तियों में बुद्ध की उपर से थी सिर्फ कुछ संकेतों के माध्यम से दरसाय जाती थी मिसाल के तोर पर उनके निर्वाल प्राप्ति को पीपल के पेलगी मूरती दोरह दर्साया जाती था पर अब बुध की परतिमाई बनाई जाने लगी बतलब बुध की मूरती भी बनने लगी इनमें से अधिकांस मत्वरा में बनी और कुछ तच्चे सिला में बनाई गई थी गंधार में ठीक है आगे यहां क्या दिया था एक चीज़ यहां कुछ लिया था एक बहुत गरन से ग्यात होता है कि जिस तरह महासागरों से महासागरों मिलने पर नदियों की अलग-अलग पहचान समाप्त हो जाती है ठीक उसी तरह बुद्ध के अनुवाई जब भिच्चू की सेरी में परभेश करते हैं तो वे अपना वण सेरी और परिवार सब त्याग देते हैं अगे लिखा है दूसरा परिवरतन बोद्ध सत्तु में आस्था को लेकर आया बोद्ध सत्तु उन्हें कहते हैं जो ज्ञान प्राप्ति के लिए एकांत वास करते हुए ध्यान साधना कर सकते हैं और पूरे मध्ध एसिया चीन बाद में कोरिया और जापान तक फैल गई ठीक है बोद्ध धरम का परचार पश्मी और दच्छी भारत में भी हुआ जहां बोद विच्छुओं के रहने के लिए पहाडों में दरजनों गुफाईं बनाई गई हैं जैसे मैंने आपको बता दिया है ठीक है यहां लिखा हुआ है बोद्ध धरम दच्छीर पूर्व कियो स्रीलंका म्यामार थाइलेंड इंडोनेसिया सहित दच्छीर पूर्व एसिया के अन्य भागों में फैला थेरवाद नामक बोद्ध धरम का आरंभिक रूप इन छेत्रों में कहीं अधिक मिलता है ठीक ह लिखा है तीथ यात्री वे इस तरी पूरुस होते थे जो प्राथना के लिए पवित अस्थानों की यात्रा करते थे इसी तरह भारत की यात्रा पर आया तीथ यात्री जो है फाहियान काफी लोग परसिद था वा करीब सोला सो साल पहले आया था हुएंसांग जो है चोदा मठो को देखने के लिए भारत आये थे इन में से परतेक तीथ यात्री ने अपनी यात्रा का वड़न किया उन्होंने अपनी यात्रा के दोरान कई मुस्किलों के बारे में भी लिखा कि भारत में हमें क्या-क्या मुस्किले हुई है इन यात्राओं में कई वर्स लग जाया करते थे जिन देशों और मठोक उन्होंने देखा उसके बारे मुन्होंने लिखा और इन किताबों के बारे मुन्होंने लिखा जिसे उए अपने साथ ले गए तो भारत की जीवन पदती के बारे मुन्होंने लिखा यहां यह लिखा है नालंदा बिस्विद्याले के बारे में एक विस्ष्ट ग्यान दिया गया है होएंसांग तो था अन ती थियात्रियों ने उस समय के सबसे परसिद बोध बिद्याकेंद नालंदा बिहार का अध्यन किया तो नालंदा में याद रखना होएंसांग ने अध्यन किया था उसे नालंदा के बारे में इस परकार लिखा है कि यहां किसे च्छक योगता और बुद्धी में सबसे आगे हैं बुद्ध के उब्देसों का वह पूरी इमानदारी से पालन करते हैं मठ के नियम काफिक सकते हैं जिनें सब को मानना पड़ता था पूरे दिन बाद विबाद चलते रहते थे ठीक है जिसे युवा और बुद्ध जो है बुद्ध दोनों एक दूसरे की मदद करते थे मदब विब्द लोग ठीक है विबीन सहरों से बिद्धवान लोग अपनी जो संकाय दूर करने यहां आते थे नए जो है आंगुत्तों को से पहले द्वारपालों की कठिन परिश्चा पूछते थे मदब जो लोग आते थे तो द्वारपाल पर ही उनसे कटिन परिच्छा पर्षन पूछे जाते थे उन्हें अंदर जाने के अनुमती तभी मिलती थी जब वो द्वारपाल को सही उत्तर दे पाते थे 10 में से 7-8 सही उत्तर नहीं दे पाते थे तो मतलब वहाँ पर उनको परवेज नहीं मिलता था हो इंसांग नरंदा में क्यों पढ़ना चाहता था क्योंकि वह बहुत धरम के बारे में जानना चाहता था ठीक है यहां लिखा है जीवन के चरण आसरम तो यहां देखना उस समय चार आसरम का उलेख था तो आसरम सबकताथ पर जीवन के एक चरण से है तो आसरम को एज के अनुसार चार भावन बाटा गया था ब्रमचर आसरम, गरिहस्त आसरम, वानपरस्त आसरम और सन्यास आसरम में ब्रमचर के अंतरगत ब्राम महर छतरिय बैस से या उपेच्छा की जाती थी कि वह इस चरण के दोरान सदा जीवन बिता करके बेदो का अध्यन करेंगे तो ब्रमचर में बेदो का अध्यन होता था गरिहस्त आसरम के अंतरगत तो परिवार, वह जो है परिवार या विबाह कर नए गरिहस्त रूप में रहना होता था वानपरस्त में उन्हें जंगल में रहकर साधना करना होता था और सब के लिए काम करना होता था दूसरा और जो कुछ त्याक का सन्यासी बन जाते थे आसरम जो है अंतिम जो था वो सन्यासी था उसमें केवल अपने मोच के प्राप्ते के लिए काम करना होता था बाकि आस्रम व्यवस्था एक बारे में आगे मैं विस्तार से बताऊंगा आस्रम व्यवस्था ने लोगों को अपने जीवन का कुछ हिस्वा ध्यान में लगाने पर बल दिया ठीक है तिया दखना उस समय आस्रम व्यवस्था में ब्रह्मचर ब्रमASH चर जो है यह जो यार रहे ना 0 से 25 वर्स तक था गृहत पचीज़़वर्स से 50 वर्स तक वानप्रस्थ 50 वर्स से 75 वर्स तक और सन्यास 75 से 100 वर्स तक तो मनूस्थी एज को 100 वर्स मान करके 4 भागम बाटा गया था तो इस ब्रहमचर में सिच्छा धन करना होता था और ब्रहमचर का पालन ग्रिहस्त में बिबा करके परिवारी जीवन जीना होता था वानपरस्त में परिवार को छोड़कर जंगल में जाना होता था और जो है समाज की भलाई के लिए काम करना होता था और सादत जीवन जीन होता था और अंतिम समय में मोच की प्राप्ति के लिए सन्यास लोग ग्रहन कर लेते थे यही चीज है आस्रम विवस्ता ठीक है पाकि यहां चीजे दी गई है आप उनको अच्छे दे सकते हैं अब कोई भी कुशन आएगा तो आसानिसे आप कर सकते हैं ठीक है